नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है current affair GK for all exam के यूट्यूब चैनल पर। आज 13 मार्च 2018, आज जो है माँ कर्मा की जयंती है। 13 मार्च 2018 के महत्वपूर्ण न्यूज डिस्कशन को डिस्कस करते हैं। चलते हैं फर्स्ट आर्टिकल पर। आज कौन-कौन सी न्यूज़ इम्पोर्टेंट है, आपके एग्जाम में Current affairs से क्वेश्चन बन जाते हैं और यहाँ से ज़रूर बनेंगे। डिटेल से डिस्कशन करते हैं और इससे क्या होता है, अपना नॉलेज बढ़ता है, जिससे कि आप लोगों को और बता सकते हैं। और भी जो कमियां हैं तो आप कमेंट करें, मैं ज़रूर सुधार करूंगा। चलते हैं फर्स्ट आर्टिकल पर। भारत ने आईटीबी बर्लिन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शक पुरस्कार जीता। भारत ने आईटीबी बर्लिन में इसके अंतिम दिन सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शक पुरस्कार जीता। ITB Berlin world tourist meet 7 मार्च से लेकर 10 मार्च 2018 तक जर्मनी के बर्लिन में आयोजित की गई थी। जर्मनी की कैपिटल होती है बर्लिन, ठीक है। जर्मनी की चांसलर कौन है? Angela Merkel. इसमें भारत का प्रतिनिधित्व पर्यटन राज्य मंत्री के जे अल्फोंस ने किया था। 100 से भी अधिक देशों ने आईटीबी बर्लिन मीट में अपने अपने संबंधित पर्यटन मंत्रियों के माध्यम से शिरकत की। इस दौरान भारत के अतुल्य भारत पर्यटन मंत्रालय ने योगी ऑफ द रेसट्रैक नामक एक लघु फिल्म प्रस्तुत की। इस लघु फिल्म को 60 घंटे में 3.2 मिलियन हिट्स मिले। वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि जर्मनी की कैपिटल क्या होती है, जर्मनी की चांसलर कौन है, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। एनसीआरबी ने सिटीजन सर्विसेज एप्लिकेशन लांच की। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो ने 11 मार्च 2018 को अपने 33वें स्थापना दिवस के अवसर पर नई दिल्ली में एक सिटीजन सर्विसेज एप्लिकेशन लांच किया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि आईबी के निदेशक, इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक राजीव जैन ने सिटीजन सर्विसेज ऐप लांच किया। इस ऐप को एनसीआरबी ने ही विकसित किया है। ऐप का उपयोग नागरिकों द्वारा विभिन्न सेवाओं जैसे कि शिकायत पंजीकरण और इसकी स्थिति की जांच, एफआईआर देखना, एसओएस सुरक्षित रहे, पुलिस स्टेशनों का पता लगाएं, वाहन समन्वय, आपातकालीन संपर्क सूची, पुलिस स्टेशनों की टेलीफोन निर्देशिका आदि के लिए शामिल किया गया है। जो सिटीजन सर्विसेज ऐप है, एप्लीकेशन लांच किया गया है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा, और इसको लॉन्च किया है किसने? आईबी के चीफ जो है वर्तमान में राजीव जैन, उन्होंने लॉन्च किया है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर।
चीन की संसद ने राष्ट्रपति के दो कार्यकाल की सीमा समाप्त की। यहाँ पे संविधान संशोधन किया है और चीन के जो राष्ट्रपति का कार्यकाल है वो आजीवन रह सकता है, आजीवन रहेगा। यहाँ संविधान संशोधन किया गया है। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। चीन की संसद ने राष्ट्रपति के दो कार्यकाल की सीमा समाप्त कर दी है। इस फैसले के बाद राष्ट्रपति शी जिनपिंग अब देश के आजीवन राष्ट्रपति बने रहने का रास्ता साफ हो गया है। मतलब शी जिनपिंग जो वहाँ के राष्ट्रपति हैं वह चीन के आजीवन राष्ट्रपति रहेंगे, मतलब आजीवन जब तक मर नहीं जाते। पेइचिंग में 11 मार्च 2018 को चीन की संसद में नेशनल पीपल्स कांग्रेस की वार्षिक बैठक में संविधान संशोधन को दो तिहाई बहुमत से मंजूरी दी गई। चीन के प्रमुख नेता देंग शियाओपोंग देंग शियाओपिंग ने माओ त्से तुंग की तरह चीन में एक व्यक्ति के सत्ता में बने रहने की पुनरावृत्ति को रोकने के लिए राष्ट्रपति पद के लिए दो कार्यकाल की अधिकतम सीमा तय की थी। किन्होंने तय की थी? देंग शियाओपिंग ने। लेकिन वर्तमान में इन्होंने संविधान संशोधन करके जो शी जिनपिंग है एक प्रकार से तानाशाही दिखा रहे हैं और वर्तमान में उन्होंने संविधान संशोधन करवाया है और वो आजीवन राष्ट्रपति रहेंगे। तो इस प्रकार से उनकी तानाशाही आगे भी चलेगी और भारत और चीन के मध्य रिश्ते उसी स्तर पर रहेंगे जो वर्तमान में हैं। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। एडीबी और आईएसए ने एशिया एवं प्रशांत क्षेत्र में सौर ऊर्जा परियोजना को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। एशियाई विकास बैंक एडीबी और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए ने एशिया प्रशांत क्षेत्र में सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए एक सहयोगी व्यवस्था बनाने के समझौते पर हस्ताक्षर किए। एडीबी एशियाई विकास बैंक, उसका मुख्यालय मनीला में होता है और वर्तमान में एडीबी के जो चीफ हैं ताकेहिको नकाओ। और चलते हैं और डिस्कशन करते हैं इसके बारे में। इसके तहत सौर ऊर्जा उत्पादन और सौर आधारित छोटे ग्रिड और एकीकृत और सौर ऊर्जा को ग्रिड में पहुंचाने के लिए पारेषण प्रणाली इत्यादि के क्षेत्र में सहयोग किया जाएगा। एडीबी ने बताया कि वह और आईएसए जानकारी ज्ञान को साझा करने और सौर ऊर्जा के प्रसार के लिए तकनीकी खाका विकसित करने में भी सहयोग करेंगे। सौर ऊर्जा व्यवस्थाओं को लागू करने के लिए दोनों मिलकर वित्तीय संस्थान भी विकसित करेंगे। आईएसए जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है। वर्तमान में यहाँ पे सम्मेलन भी हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा के लिए एक सम्मेलन हुआ है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दिल्ली में। और यहाँ पे जो है कर्क और मकर रेखा के मध्य आने वाली सभी कंट्रियों ने 121 कंट्रियों ने लगभग इसमें भाग लिया है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल को डिस्कशन करते हैं। और भी फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन और प्रधानमंत्री मोदी ने मिर्जापुर में सोलर प्लांट का उद्घाटन किया। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। भारत दौरे पर आए फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने 12 मार्च 2018 को सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मिलकर उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया।
दादर कला में स्थापित सौर ऊर्जा परियोजना प्रदेश की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना है। पचहत्तर मेगावाट के इस सोलर प्लांट पर करीब 560 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। इस संयंत्र को रोजाना पाँच लाख यूनिट बिजली उत्पादन का लक्ष्य है, जिससे करीब डेढ़ लाख परिवारों को बिजली मिल सकेगी। इस परियोजना का की स्थापना उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विकास अभिकरण नोएडा और फ्रेंच कंपनी सोलर डायरेक्ट की ओर से की गई है। इसे नेशनल ग्रिड से जोड़ा जाएगा। ये संयंत्र करीब तीन सौ अठासी एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है। फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन वर्तमान में यहाँ पे आए हैं और उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा गठबंधन सम्मेलन में भाग लिया था और एक सहयोगी देश के रूप में उन्होंने उसमें शिरकत की थी। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। प्रथम भारत फ्रांसीसी ज्ञान शिखर सम्मेलन सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। प्रथम भारत फ्रांसीसी ज्ञान शिखर सम्मेलन दोनों देशों के बीच अकादमिक योग्यता की पारस्परिक मान्यता पर एक ऐतिहासिक समझौते और संयुक्त पहलों एवं साझेदारियों पर विश्वविद्यालयों और अनुसंधान संस्थानों के बीच पंद्रह अन्य समझौता समझौतों ज्ञापनों के साथ सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। दो दिवसीय शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया। इसका आयोजन संयोगवश फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन की आधिकारिक भारत यात्रा के दौरान ही हुआ। यह शिखर सम्मेलन भारत में फ्रांसीसी दूतावास द्वारा आयोजित किया गया। भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा इसकी सह मेजबानी की गई। लगभग 80 भारतीय संस्थानों और 70 फ्रांसीसी संस्थानों के 350 से भी अधिक लोगों ने प्रमुख उद्यमों के साथ इस शिखर सम्मेलन में भाग लिया, जिसे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय, कैंपस फ्रांस और भारतीय उद्योग परिसंघ का भी समर्थन प्राप्त हुआ। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नवजोत कौर United World Wrestling ranking में दूसरे स्थान पर। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। एशियाई चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक विजेता नवजोत कौर कुश्ती की ताज़ा विश्व रैंकिंग में दूसरे स्थान पर पहुँच गई हैं, जबकि भारत के पाँच पहलवान अपने अपने भार वर्गों में शीर्ष पाँच में शामिल हैं। नवजोत नवजोत ने महिलाओं की पैंसठ किलोग्राम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। इससे वह यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग की नवीनतम विश्व रैंकिंग में भार वर्ग में फिनलैंड की यूरोपीय चैंपियन पेत्रा ओली के बाद दूसरे स्थान पर हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है। फिनलैंड की कैपिटल होती है हेलसिंकी। इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। ग्रामीण रोजगार योजना में बंगाल शीर्ष पर। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। कैसा आर्टिकल है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत रोजगार आवंटन और धन का उपयोग करने के मामले में पश्चिम बंगाल देश में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्य बन गया है। पश्चिम बंगाल ने अब तक वर्ष 2017-18 में योजना के तहत 28.21 करोड़ से अधिक कार्य दिवस तैयार किए और इसके लिए सात लाख सात हज़ार तीन सौ पैंतीस दशमलव तीन एक करोड़ रुपए के खर्च हुए हैं। इस प्रकार से जो है तमिल पश्चिम बंगाल जो है फर्स्ट स्थान पे है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत रोजगार आवंटन करने के क्षेत्र में। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर।
कास्त्रो युग की समाप्ति के बाद क्यूबाई नागरिकों ने अपने नए राष्ट्रपति को चुनने के लिए मतदान किया। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। 11 मार्च 2018 को क्यूबा के नागरिकों ने अपने नए राष्ट्रपति को चुनने के लिए मतदान किया। बीते 60 सालों में यह पहली बार है जब राष्ट्रपति कार्यालय में कोई कास्त्रो परिवार का सदस्य नहीं पहुंचेगा। 80 लाख से ज़्यादा क्यूबाई चुनाव में शामिल हुए हैं। क्यूबाई क्यूबा के मौजूदा राष्ट्रपति राउल कास्त्रो अप्रैल में अपना पद छोड़ छोड़ देंगे। गौरतलब है कि करीब 60 वर्षों से क्यूबा में कास्त्रो ब्रदर्स ही सत्ता में रहे हैं, लेकिन नए राष्ट्रपति के चुनाव के साथ ही क्यूबा में कास्त्रो युग का अंत हो सकता है। 11 मार्च को हुए चुनाव में मतदाताओं ने नेशनल असेंबली के 612 सदस्यों को चुनने के लिए मतदान किया। असेंबली के सदस्यों को पाँच साल के लिए चुना जाता है। इनके पास राष्ट्रपति, प्रथम उपराष्ट्रपति और अन्य उपराष्ट्रपति, एक सचिव, तेईस अन्य सदस्य चुनने का अधिकार होता है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। वियतनाम की ग्वेन हुआंग जियांग ने मिस इंटरनेशनल क्वीन का खिताब जीता। डिटेल से डिस्कशन करते हैं। थाईलैंड में आयोजित ट्रांसजेंडर महिलाओं के लिए दुनिया की शीर्ष सौंदर्य प्रतियोगिता में से एक वियतनाम की ग्वेन हुआंग जियांग को इस वर्ष मिस इंटरनेशनल क्वीन का ताज पहनाया गया। इस प्रतियोगिता में दुनिया की विभिन्न हिस्सों से 26 प्रतिस्पर्धियों ने भाग लिया। भारत की ओर से निताशा विश्वास ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया। इंपॉर्टेंट है, निताशा विश्वास यहाँ से गई थी भारत की ओर से भाग लेने के लिए। और ये प्रतियोगिता जो हुई थी थाई, इसमें जो प्रतियोगिता हुई थी थाईलैंड थाईलैंड में आयोजित हुई थी और वियतनाम की ग्वेन हुआंग जियांग को मिस इंटरनेशनल क्वीन का खिताब जीता है इन्होंने। इस प्रकार से आज का न्यूज़ डिस्कशन होता है समाप्त। एक बार फिर से देख लेते हैं कौन कौन सी न्यूज़ डिस्कशन की है, रिवाइज करते हैं। वीडियो पूरा जरूर देखें जिससे कि आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके और कमेंट जरूर करें। भारत ने आईटीबी बर्लिन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शक पुरस्कार जीता। नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन किया है, एनसीआरबी ने सिटीजन सर्विसेज एप्लीकेशन लांच किया। इंपॉर्टेंट है, सिटीजन सर्विसेज एप्लीकेशन लांच किसने किया? एनसीआरबी ने। नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन किया है, चीन की संसद ने राष्ट्रपति के दो कार्यकाल की सीमा को समाप्त किया। इंपॉर्टेंट है चीन के राष्ट्रपति के बारे में। नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन की है, एडीबी और आईएसए ने एशिया और एवं प्रशांत क्षेत्र में सौर ऊर्जा परियोजना के लिए बढ़ावा देने के लिए समझौता किया। नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन किया है, फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रॉन को मैक्रॉन और प्रधानमंत्री मोदी ने मिर्जापुर में सोलर प्लांट का उद्घाटन किया। नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन किया है, प्रथम भारत फ्रांसीसी ज्ञान शिखर सम्मेलन सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन किया, नवजोत कौर यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग रैंकिंग में दूसरे स्थान पर पहुंची। नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन की ग्रामीण रोजगार योजना में बंगाल शीर्ष पर। नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन किया, कास्त्रो युग की समाप्ति के बाद क्यूबाई नागरिकों ने अपने नए राष्ट्रपति को चुनने के लिए मतदान किया।
नेक्स्ट न्यूज डिस्कशन की वियतनाम की ग्वेन हुआंग जियांग ने मिस इंटरनेशनल क्वीन का खिताब जीता। इस प्रकार से आज का न्यूज डिस्कशन होता समाप्त। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर क्लिक करें जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और स्क्रीन पर दिख रहे वीडियो को क्लिक करके और भी वीडियो देख सकते हैं, सब्सक्राइब का बटन देख सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, मेरे चैनल पर पहुंच सकते हैं और वीडियो देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे।